जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। आज की वीडियो में बात करेंगे M A, M Com, M S C, L L B, L L M, B L I B के रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग करते समय अगर आपसे कोई भी गलतियां हो जाती हैं Registration Form में या आपसे Choice Filling Form में कोई भी मिस्टेक हो जाती है तो दोस्तों उस फॉर्म को हमको एडिट या करेक्शन कैसे करना है पूरी इन्फॉर्मेशन को इस वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं। दोस्तों वीडियो को पूरा देखें जिससे आपको अच्छी समझ में आ सकेगा। साथ ही दोस्तों कोई भी डाउट होता है कमेंट करके जरूर बताएँ। तो दोस्तों जब आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाते हैं, ई प्रवेश गूगल पर सर्च करते हैं तो उसके बाद में आपको पोस्ट ग्रेजुएट वाली लिंक पर यानी कि पीजी वाली लिंक पर आपको क्लिक करना होता है। इसके बाद में आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है और दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि आप अपना रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन कर सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं आप अपना रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग में एडिटिंग या करेक्शन ऑनलाइन कर सकते हैं। यहाँ पर लिंक भी दिखाई दे रहा है, edit registration for error correction sent by the help centre या edit choice filling for error correction sent by the help centre. और यहाँ पर यहाँ डेट भी बताई गई कि 22 अगस्त से लेकर 30 अगस्त के बीच में यहाँ पर आप एडिट कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों ये एडिट कर पाएंगे सेकंड राउंड के लिए। जब इसका थर्ड राउंड यानी कि सीएलसी राउंड स्टार्ट हो जाएगा उसके लिए अलग टाइमिंग आएगी। तो यहाँ पर अभी सेकंड राउंड के लिए एडिट चल रहा है, पहले फर्स्ट राउंड के लिए एडिट चला था, फिर सेकंड राउंड के लिए एडिट हुआ था फॉर्म। इसके बाद में सीएलसी राउंड के लिए भी फॉर्म एडिट हो जाएगा। लेकिन अभी सेकंड राउंड में अगर आपसे कोई भी मिस्टेक हो जाती है आपके रजिस्ट्रेशन में या दोस्तों आपके चॉइस फिलिंग में तो आप उसको एडिट कर सकते हैं। अब दोस्तों एडिट करने का दो प्रोसेस होता है। देखिए एडिट करने के लिए सबसे पहले आपको ऐसा नहीं है कि आप डायरेक्टली एडिट कर पाएँ ऑनलाइन। ऑनलाइन आप डायरेक्टली एडिट नहीं कर पाएंगे। तो एडिट करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको हेल्प, हेल्प सेंटर जाना होगा। जी हाँ दोस्तों, हेल्प सेंटर यानी कि गवर्नमेंट कॉलेज, जो भी, जो भी कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज है, एमपी का कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज हो, उस गवर्नमेंट कॉलेज के हेल्प सेंटर पर आपको जाना होगा। वहां से दोस्तों सबसे पहले अपने फॉर्म को अनलॉक करवाना होगा। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने फॉर्म को अनलॉक करवाना होगा। सबसे पहले हम Registration Form की बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया, रजिस्ट्रेशन के बाद में आपने चॉइस फिलिंग कर ली, चॉइस फिलिंग के बाद में आपके डॉक्यूमेंट भी वेरिफिकेशन हो गए, ठीक है, सब कुछ प्रोसेस हो गया था। इसके बाद में क्या हुआ दोस्तों, रजिस्ट्रेशन कर लिया था हमने, चॉइस फिलिंग भी कर ली और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो गया। इसके बाद आपको याद आया दोस्तों कि हमारे रजिस्ट्रेशन में कोई गलती हो गई है, कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी चीज़ें गलती हो गई है, आप उसको आप एडिट करना चाहते हैं, हम उसको एडिट करना चाहते हैं। तो दोस्तों एडिट करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने गवर्नमेंट कॉलेज जाना होगा। गवर्नमेंट कॉलेज के हेल्प सेंटर से सबसे पहले फॉर्म को अनलॉक करवाना होगा और अनलॉक करवाने के बाद में आप ऑनलाइन अपना फॉर्म एडिट कर पाएंगे। अब दोस्तों जब आप अपना Registration Form edit कर लेते हैं तो Registration Form edit करने के बाद में आपको फिर से चॉइस फिलिंग करनी होगी और फिर से आपको अपने डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन करवानी है। आपने भले ही पहले चॉइस फिलिंग कर लिया, आपने भले ही डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन करवा ली है, लेकिन रजिस्ट्रेशन में एडिट करने के बाद में आपको फिर से चॉइस फिलिंग करवानी होगी, फिर से आपको अपने डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन करवाने होंगे। तो ये प्रोसेस होती है रजिस्ट्रेशन में एडिट करने के लिए। तो और जैसे ही आपका रजिस्ट्रेशन में एडिट हो जाएगा, ये सब प्रोसेस करनी है और आपका Merit List में नाम आ जाएगा। लेकिन दोस्तों अब बात कर लेते हैं चॉइस फिलिंग में एडिट करने के लिए। तो चॉइस फिलिंग में एडिट करने के लिए भी वही प्रोसेस आपको अपनाना होगा।
दोस्तों आपको गवर्नमेंट कॉलेज जाना होगा। गवर्नमेंट कॉलेज के जा जाकर अपने फॉर्म को सबसे पहले क्या करवाना होगा, अपने फॉर्म को अनलॉक करवाना होगा। जैसे ही आप अपने फॉर्म को अनलॉक करवा लेते हैं इसके बाद में आपका फॉर्म जो कि चॉइस, आपका जो Choice Filling Form है उसको आप एडिट कर पाएंगे। आप किसी भी कॉलेज या ट्रेड को आप फिर से एडिट कर पाएंगे अनलॉक करवाने के बाद, आप डायरेक्टली अनलॉक नहीं करवाएंगे। अब दोस्तों आपने क्या किया था, देखिए दोस्तों अब एक प्रोसेस हो समझ लीजिए, आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया, आपने Choice Filling कर लिया, आपने डॉक्यूमेंट भी वेरिफिकेशन करवा लिया। अभी मैंने क्या बताया था रजिस्ट्रेशन का, ठीक है। अब हम बात करेंगे Choice Filling की। अगर आपको ऐसा लगता है कि Choice Filling में हमसे कोई भी मिस्टेक हो जाती है तो फिर Choice Filling करने के बाद में दोस्तों क्या करना होगा, आपको कुछ भी नहीं करवाना होगा। जैसे रजिस्ट्रेशन के बाद हमको Choice Filling करनी होती है, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवानी होती है। ऐसा नहीं है, अगर आपको ऐसा लगता है कि हमारे Choice Filling में कोई मिस्टेक है तो फिर आप Choice Filling करवाने के बाद में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या फिर से आपको रजिस्ट्रेशन करवाने की आवश्यकता नहीं है। केवल आप Choice Filling में एडिट कर लीजिए और आपका वही प्रोसेस रहेगा। लेकिन जब रजिस्ट्रेशन में एडिट होता है तो हमको Choice Filling और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फिर से करवाना होता है। ओके, तो ये प्रोसेस होती है छोटी सी। सबसे पहले आप अगर एडिट करना है तो अनलॉक आपको अपने फॉर्म को करवाना ही होगा, बिना अनलॉक के आप अपने फॉर्म को एडिट नहीं कर पाएंगे। ओके, उम्मीद कर रहा हूँ पूरी इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट करें, साथ ही इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। अगर आप मुझसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो कर लेना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए वीडियो को यहीं पर करते समय मिलते हैं इस वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।